हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक और सब्ज़ी लेके आई हूँ। इस सब्ज़ी का नाम है तोरई कढ़ाई मसाला। दोस्तों, कढ़ाई में बनाई है और तोरई की एकदम मसालेदार है। बहुत अच्छी सब्ज़ी है। ज़्यादातर तोरई हम लोग को पसंद नहीं आती है, बच्चे पसंद नहीं करते हैं। अलग अलग तरीके से दोस्तों बनाइए अलग अलग मसाले के साथ बनाइए तो ये भी बहुत स्वादिष्ट और अच्छी बन जाएगी। तोरई की बहुत टेस्टी रेसिपी है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा आपको ये कैसी लगी। अगर आपको ये पसंद आती है और आपको मेरे छोटे छोटे वीडियो छोटे छोटे टिप्स अगर पसंद आते हैं और आपको मेरी रेसिपीज़ बनाने के बाद लगता है कि वाकई में अच्छी बनी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके लिए मैंने लगभग 300 ग्राम तोरई ली थी, जिन्हें अच्छे से पहले धो लिया, फिर छील लिया है। एकदम मुलायम तोरई हैं। कभी कभी कड़वी भी आती हैं, इसीलिए मैं इनको कभी कभी थोड़ा साइड से चख लेती हूँ। अगर आपके यहाँ नहीं आती हैं तो कोई बात नहीं, हमारे यहाँ कभी कभी एक दो कड़वी भी आ जाती हैं। मैंने गोल गोल तोरई एकदम मुलायम मुलायम थी, उनको इस तरह काट लिया है। ये मैंने गोल गोल काटी हैं। तीन से चार हरी मिर्च ली हैं, क्योंकि ज़्यादा तीखी नहीं थी, इसीलिए तीन चार ली हैं, तीखी है तो आप थोड़ी लीजिए। एक प्याज है जिसे मोटा काटा है और दोस्तों तीन से चार देसी खट्टे टमाटर हैं। मैंने हरी मिर्च, प्याज और टमाटर तीनों को मिक्सी में पीस कर एक स्मूथ पेस्ट रेडी कर लिया है। इस तरह पीसने से टमाटर मुँह में नहीं आते हैं, प्याज नहीं आती है और बच्चे उनको अलग नहीं कर पाते हैं, बच्चे टमाटर नहीं खाते हैं, इसीलिए मैं सोचती हूँ कि ज़्यादातर उनको पीस कर डाल दूँ। गैस चालू की, अपनी कढ़ाई रखी, बहुत थोड़ा सा तेल डाला है, गैस मीडियम पर है और जैसे तेल गर्म होता है एक चम्मच जीरा डाला है और बहुत थोड़ी सी हींग डाल दी है। हींग टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको हींग की खुशबू पसंद नहीं तो आप मत डालिए, मुझे पसंद है इसलिए मैंने इसमें डाल दी है। हींग बहुत फ़ायदा करती है दोस्तों, आप चाहें तो इसे डाल दीजिए। टमाटो की प्यूरी डालने के बाद इसमें मैंने मसाले ऐड किए हैं, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और चौथाई चम्मच लाल मिर्ची। बस इस मसाले को हम भूनेंगे नहीं, ऐसे ही इसमें अपनी तोरई डाल देंगे क्योंकि तोरई पानी बहुत छोड़ती है। मैंने इसमें घर का बना हुआ एक चम्मच गरम मसाला ऐड किया है और हरा धनिया वो भी मैंने इसमें अभी ऐड कर दिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाया और फटाफट दोस्तों ये सब काम एक मिनट में हो गया। थोड़ा सा मैंने इसमें अदरक कद्दूकस करके डाला है। अदरक कद्दूकस का डालने से स्वाद बहुत अच्छा आता है, आप भी डाल दीजिए। इसको ढकना है, हमें इसमें पानी नहीं डालना है। मीडियम फ्लेम पर ढककर लगभग पाँच से छः सात मिनट तक हम इसे पकाएंगे। मैंने खोल कर देखा तो एकदम तोरई गल चुकी थी, बहुत जल्दी गल जाती है तोरई ने जो पानी छोड़ा उसे ग्रेवी पक गई। टमाटर साथ में पकने से इसके अंदर जो टमाटर का मसाला था तोरई में बहुत अच्छे से अंदर चला गया, तो साथ में मसाला भी भुन गया दोस्तों और तोरई भी बन गई। आपको जितनी गाढ़ी चाहिए उस हिसाब से आप इसको रख लीजिए। मैंने थोड़ी सूखी सूखी बनाई थी। इस तरह दोस्तों मेरी एकदम कढ़ाई तोरई बनके तैयार है, बहुत अच्छी है। खुशबू तो ऐसी आ रही है जैसे किसी होटल में बनी है। मैंने इसको अच्छे से और अच्छा लुक लाने के लिए इसके ऊपर थोड़ा सा ज़ीरे का तड़का और लगा दिया है।
आप देख सकते हैं कितनी टेस्टी और यम्मी तोरई बनी है। दोस्तों, इसे बनने में ज़्यादा समय नहीं लगा, सिर्फ़ 10 मिनट में। तोरई बहुत सॉफ्ट होती है, कट और छिल भी बहुत जल्दी जाती है। 10 मिनट में इतनी टेस्टी और यम्मी सब्ज़ी बनके तैयार है। सब लोगों को बहुत पसंद आएगी, आपको भी पसंद आएगी। और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको कैसी बनी। Thank you.